कैबिनिट ने पॉक्सो आक्ट में बदलाव को मन्जूरी दी, 12 साल से कम उम्र की बच्चियों से रेप पर फांसी की सजा होगी सरकार का अध्यादेश लाने का फैसला कैबिनिट ने लगाई बैठक में मुहर महरा से रेप की सजा बढ़ा कर साथ से दस साल की गई, नए आक्ट में दो महीने में जांच पूरी करनी होगी रेप केस के सभी मामलों के सुनवाई 6 महीने के भीतर पूरी करनी होगी बच्ची की उम्र सोरह साल से कम होने पर आरोपी को कोई अग्रिम जमानत नहीं मिलेगी 16 साल से कम उम्रकी बच्चियों के साथ रेप के मामले में सजा 20 सार की गई सजा को उम्रके तक बढ़ाए जा सकता है जेडियू नेता केसी त्यागी ने मोधी सरकार के फैसले का सपागत किया उन्होंने कहा सजा इतनी सक्थ है आप लोग प्राइंग करने से डरेंगे मध्यप्रदेश के सीम शिवराज सिंग ने कहा रेप के 80 प्रतशत मामलों में रिष्टेदार ही आरूपी निकलते हैं रेप के मामले में फासी होनी ही चाहिए शिजराद सिंग की महिलाओं से अपील रेप के मामले में चुप रहने की ज़रूरत नहीं दोशी को सामने लाए सर्मान खुर्षीद ने कहा कि ये एक समेधन शीर मुद्दा है सरकार इस पर ध्यान से सोचे अपराधू की जड़ तक जाकर इन्हें ठीट करना होगा सीपियम नेता व्रिंदा करात ने कहा कि मौत की सजा के वो खिलाफ हैं पहले से ही जगहन्य अपराधू में मौत की सजा का प्राप्धान है विंदक रात ने का कि जब सरकार के ही कुछ लोग बनातकारीं का समर्चन करेंगे तो क्या होगा उहोंने बनातकारी को बचाने वालों के लिए भी सजा के प्राबधान की मांग रगी सबी पादियों को मिलकर बात करनी चाहिए कॉंग्रस नेता शकीर हमद ने का रेप आए देश में बड़ी समस्या है और इस पर कड़ा कानून बनना चाहिए बीजेपी सांसो देमा मारेली ने का रेप की घर्टाओं से देश का नाम खराब होता है ऐसी बारदात नहीं होने चाहिए महिलाओं के लिए काम करने वाली सामाजिक का रेकर्टावं ने मूदी कैबिन के फेसले को सराहा काऊसो एक्ट में बदलाग पर महिला आयो की अध्यक्ष रेखा शर्मा का बयान सरकार के फेस्ट्र का किया स्वागत लेकिन कहा चानून को लागू करना होका चुनाति NCW अध्याक श्रेकर शर्बा ने मोधी सरकार को सदा दी कि रेप के मामलों के लिए फास्ट ट्रैक कोड बनाए जाएं इसी से पीरता को जल्व भियाएं दो सकेता रेप के दूश्रियों को फासी की सजा के मोधी काबिनिट के फैस्टे पर राजस्टान की महिलाओं ने खुशी जता आई कहा ऐसा खानून बहुत पहले बन जाना चाहिए दूश्रत में नाबालिक बच्ची से रेप और उसकी हत्या के मामले में मुख्य आरोपी समेट तीन ने जांच कराएगी सोन्या के गढ़ राए बरेली में बीजेपी अज्यक्ष अमिच्छा ने कॉंग्स पर लगाया परिवारबाद का आरोप कहा राए बरेली में विकास बाद लाएगी बीजेपी आमिच्छा ने का कॉगस को हिंदू आतंगबाद का रूप लगाने के लिए यहां के लोगों से माफी मांगने चाहिए सीएम योगी ने का हमने विकास में कभी भेदभाव नहीं किया, राइबरेडी में एम्स शुरू करने जा रहे है राइबरेडी में बीजेपी के मंच के पास लगी, आग बुझाई गई, शॉर्ट सिर्किट की वजह से याग लगी कॉगस को राइबरेडी में बड़ा जटका, पार्टी के कद्दावर, मल्सी दिरेज सिंग बीजेपी में शामल पटना में राश्च मंच अदिवेशन का आयोजन, तेंजस्पी, यादर, यश्वन सिना, शतुगन सिना, सहित, कई नेता जिटे बीजेपी के वरिश नेता, यश्वन सिना ने पार्टी छोड़ी, कहा खुद को बीजेपी से अलग कर रहा पटना में राश्च मंच पर नेताओं के बीच यश्वन सिना ने कहा किसी भी राज़नतिक पार्टी में नहीं जाओंगा सुश्मस वराज कर चीन के दोरे पर रवाना विदेश मंत्री की चार्ट दिन की आत्रा सुष्मस वराज के दोरे से पहले चीन ने पाकस्तान का समर्थन किया कहा उमीद है आतंग के खिलाफ पाक की कोशिशों का अधराश्च समुदाइस समत्र करेगा सुष्मस वराज कर चीन के विदेश मंत्री से मिलेंगी सुत्रों के बुताविक स्वास्ते कारणों से सोन्या नहीं करेंगी करनाटक चिना में कॉंगर्स के लिए प्रचार, प्रचार के लिए कॉंगर्स के गडबंधन दलों के बड़े नेताओं को बुलाए जाएगा वांगलस्की स्टार्प चारकों की संभावत लिस्ट में एंसेपी से शरत पवार, एसपी से अखलेश यादव और आरजडी से तेजस्पी यादव का नाम शामिल 12 माई को होने है करनाटक में बिलहां सबाद चुनाओ जमु कश्मीर में कच्छुआ के स्सपी का तबादला सुलिमान चौधरी हटाए गए, श्रीधर पार्टल को भी गई नई जम्मेदारी जमु कश्मी सरकार में कानून मंदरी अब्दुलहक खान का बयान कहा कच्छुआ रेप केस की फास्ट राक पॉर्ट में होगी सुनिवाई अब्दुलहक खान ने कहा कि कच्छुआ रेप केस में पेशवर्ट तरीके से जांच की गई है, जिला अदालत और सुप्रिम कोट मामले को देख रहे हैं, इनसाफ होना तैट पेश्टिम बंगार में निवेश के लिए निवेशकों से मुलाकात करेंगी पेटोर और डीजल की कीमतों में बढ़ोटरी को लेकर उडिशा विधान सभा में कॉंग्रस वधायकों का हंगामा स्पीकर के पास वेल में जा करना लेबार जिकी मदर प्रदेश के इन दौर में पांच महीने की बच्ची की रेब के बाद हत्या आरूपी गिरिफ्तार शिवलास पालस के बेस्मेंट में श्रम मिला एन दौर की घटना पर सी एम शिवराद सिंग ने दुख जताया कहा जगजोग देने वाली घटना पुलिस ने तुरंट का रवाई कर आरूपी को गिरिफ्तार किया इन दौर में बच्ची से रेब पर शहर के लोगों में घुसा है प्रदशनकारियों ने बच्चीयों से रेब के मामले में फांसी की माम की पर्टना में कॉंग स्नेता रेनुका चौद्री का प्रधार मिंद्री मोधी की विदेश यात्राओं पर तंज कहा पी-म को विदेश यात्राओं का शौक है लेकिन रेट प्रिवार से मिलने के लिए वक्त नहीं हन्याना के अंबाला में जन में एनाराई रवी बंसल की समात सेवा बनी मिसाल कैंसर मरीजों की राज के लिए तैयार करा रहे हैं अस्पताल कई मरीजों का करवा चुके हैं मुफ्त नाज मत्रा में स्कूर चलो अबियान को लेकर राली निकाली गई बच्चों को परहाई के लिए जागू करने की कोशिश पागपत में दिव्या नाम की महिरा बनी दिव्यांगों के लिए मसीहा दो दरजन से जादा दिव्यांग बच्चों को देती है निशुर्क शिक्षा यूपी के जाए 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 पुरकर रहने वाला यूएक्स सल्मान बना लोगों के लिए जिन्दा मिसाल बेजुबान जानवरों की करता है सेवा शहीदों की पतिमाओं की भी करता है देखने पिजनौर में जिला जेर की रसोई भी हुई हाइटेक और आधुने खैदियों के लिए अच्छा और साफ खाना बनाने के लिए रसोई में लगाई गई मश्यूर्य यूपी के कोशांबी में वाटसाप के जरीए क्राइम रोकने की कोशश गाव के लोगों को भी पुलिस ने जोड़ा यूपी के हमीरपूर में 103 साल के बुजर्ग ने अनुखी मिसाल पेश की तीने कर बंजर जमीन को हरा भरा किया बरेली के जिला स्पताल में बड़ी लापरवाही 15 मिनट तक चिर्डर्ण्स वाड में रुकी ऑक्सिजिन अफ्का तफ्री के बाद मचा हर कम समय रहते हालात पर काबू पाया गया यूपी के पीरी भीत में शिकार से बचकर भागे हरन को बचाने में जुटा वन विभाग बरामदगी के वक्द घायल हरन के पैर बधे हुए थे गर्दन पर चुड़ी चलाई गई संबर में पशू पसकरों ने टैंकर में छे गायों और साथ भैसों को रखका ट्रक में छपाया पुलिस को देख भागे पसकर एक गाय की मौत हो गई बारे पशू को रेस्क्य किया गया फैजरबाद में सड़क हादसा शादी समारों से लोट रही बस तेज रखतार प्रक से टकराई बस में बैठे दरजंबर यात्वी खायल हो गए दो की मौत हो गई निटी के रामपुर में आठ साल की बच्ची से रेप की बारदाद पीरिद बच्ची का अस्पताल में लाज जारी पुलिस ने आरोपी को गिरिफतार किया बदायू में सडक हादसे के बाद भीर ने युवक की पीट-पीट कर हत्या की मौतक के परिवार ने लगाया पुलिस पर लापरवाही का आरोप साहरंपुर में महिला ने ससूर पर लगाया रेप का आरोप पुलिस पर भी बिरा शिकायत लिखे वाफस भेजने के आरोप लगाए S.P. ने मेडिकल जांट के ले पेजा मध्य पदेश के जबलतुर में कॉंगस का लोग तक जो सम्विधान बचाओ अभियान शिरू कमलना जोतराद के समेट पाथी के कई बड़े नेता शामेर हुए बिहार के औरंगा बाद में अकसलियों के खिलाफ पुलिस का सर्च ऑपरेशन कई बंकर तबाह किये गए मुढ़ेड के बाद भागे अकसलियों 36 गर्के सुख्मा में पुलिस और उकसलियों के बीच मुढ़ेड सीर पीफ के एक जवान के शहीद होने की दुखत खबर मुंबाई में लड़कियों के गायब होने की घटनाओं में चार्ट साल में पंज़ए गुना इजाफा अटियाई के मुताबिक 2013 में 92 नाबालिक लड़कियां गायब हुई 2017 तक ये आकड़ा बढ़कर 1368 पहुचा हमाजी पुदेश के सोरन में यातयात नियमों के लिए लोगों को जागू करेगा परिवन विभाव 23 अप्रेल से मनाए जाएगा सड़क सुरक्षा सब्ता सिक्किन के सबसे उनुची चोटी पर तिरंगा लहराने के लिए रवाना हुई परवतारोहियों की टीम महिला परवतारोहियों की अगुआई में जमशेदपूर से निकली 23 लोगों की टीम परिवा नगर में मन्चले की भीर में की पिताई आती जाती महिलाओं से करता था अश्वील हर्का पाकिस्तान गए सिक्षधालों का जट्था भारत लोटा बैसाखी मनाका खास ट्वें से पंजाब के टारी स्टेशन पहुंचे शथालो पंजाब के हुश्यातों में निर्मारा धिंगल जिन की छटगिरी आठ लोग जखनी हो गए एक ही हालत कमखी है पंजाब के अबोहर में बच्ची से रेट के मामले में इंसाफ नम मेने से नाराज स्पीरित माता पिता पानी की तंकी पर चड़े प्रशासने जल्द का रवाई का भरोसा देकर नीचे उपारा राजस्तान के लोहावट में कटीरे तारों में फसी नील गाय का वन विभाग में रस्क्यू किया खायल गाय को रस्क्यू और इलाज के बाग दुबारा जंगल में छोड़ा गया जोदपुर में ग्राम स्पुराज अभियान के तहट 22 परिवारों को निशुर को गैस कनेक्शन बाते गए परिवारों ने गुर बाट कर खुशी का इजहार किया राजस्तान के बारा जले में लोगों को दी गई आग से निपट्टे की च्वेनिंग घर में फसे लोगों को कैसे निकाले ये भी बताया गया जालकरन के जाम ताड़ा में 22 हात्यों के जुन ने तीम घरों में तोड़ खोड़ की फसल को नुकसान पहुंचाया अलाकि सभी ग्रामिंट सुरक्षित वन विभाग से की मदब की अबी डिली में युवक पर पुलिस का थर्ड डिग्री टॉचर पुलिस पर रुश्वत मांगने और जूटे केस में फसाने के आरू डिली एंसी आर में आइपिल मैचों में सटेबाजी के गैन का खुलासा से तीन लोगों को गिरिफतार किया चाके मारी में सटेबाजों से 21,40,40 मुबाइल और टीम डापटॉक मिले एस्टी एफ ने पूश्टाच शुरू की मुंबई में आटो ड्राइवर ने अपने साथियों के साथ मिलकर यात्री को चाकू घूप दिया किराय के बचे पैसों को लेकर विवाद हुआ था तीन आरोपी गिरिफतार पानी पत्मे अवैद नशा मुक्ती केंडर पर स्पास्तर विभाग का च्छापा आये की कमरे में बंद किये मिले 35 लोग मानेजर पर जोर जबर्दस्ती से रखने का आरोप उत्राखन के हज़वारी में दोस्तों ने अपने ही दोस्ती कार से कुचल कर हत्या कर दी सीसी टीवी में रेकॉड हुई वारदाथ चार आरोपियों के खिलाफ जारी बिहार के सिपॉल में एक शफ्स ने 11 महिने के बच्चे समेथ पत्तिं का गला रेद दिया बच्चे की मौत पत्ति की हालत गंभीर आरोपी की तलाश जारी जारगन की गुमता में एक ही परिवार के दो लोगों की चचेरे भाई ने हत्या की आरोपी की तलाश जारी शवों का पोस्ट पॉंटिंग किया गया इंवेस्टमेंट बांकिंग कम्टी सीरेसे की रिपोर्ट दो हजार उन्लीस लोग सवाचिना में नहीं जीते मोदी तो भारत की ग्रोथ को धक्का लगेगा रत्नागिरी का हापुस आम भी हुआ खास नया नाम मिला हापुस रत्नागिरी बागवानी करने वाले किसानों को होगा ज्यादा फायदा